तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या है what is the true weight of an object in a geostationary satellite अगर geostationary satellite है उसमें true weight कितना होगा अगर कोई object 10 newton है at the north pole मतलब अगर मैं इस सवाल को solve करूं तो north pole जो होता है pole पर जो weight है वो कितना है mg is equal to 10 newton है that is story at pole तो i hope कि आपको pole पे equation number first यह कहा नहीं कहा है pole पर है तो यह object ऐसे है यह तो जब यह pole पर है बार बार हमें यह circle बनाना पड़ता है तो यहां पर यह वाली जो पूल है यह pole है तो इस pole पर weight कितना है 10 newton अब कहते हैं अगर कोई geostationary satellite है GSS है तो लेट अस चंसीडर एनी geostationary satellite तो अगर मैं कोई geostationary satellite चंसीडर करता हूं जो इस आर्थ का चक्कर लगा रही है इस आर्बिट में लेट आस चंसीडर यह अर्थ है और यह इस आर्बिट में कोई geostationary satellite GSS कोई चक्कर लगा रही है और यह यहां से यह वाली चीज तो हमें निकालना है कि अगर इस satellite में इस वाले satellite में कोई object है तो उसके पास weight कितना होगा हमें इसकी calculation करनी है तो अब तो आदेको यार जीयो इस्ट्रेशन्री सेटलाइट में अगर वेड देखोगे वेड देखोगे जियो इस्ट्रेशन्री सेटलाइट में वेड जो है इस इंसाइड जी एसस जी यो इस्टेशनरी सेटलाइट तो वेट जो वो डबलू डैस इस उकल टू एम जी डैस के एक को लोगी यार समझ में है और यह जो जी डैस अर्थ का सेंटर ओ है और यह जो हाइट यह रेड़ यह आर्बिट है इसको तो हमें निकालना पड़ेगा यह यह वाली हाइड जो होती है वह एच है और यह जो है ओर रैडियस अफ अर्थ कैपिटल आर है तो इसमाल आर की जो वेड़ू आ जाएगी आरीट ओक एर प्लस इसमाल के एक कोल आजाएगा तो आर्बिट जो है वह 6400 किलो मेटर प्लस जो जी यह सेटलाइट होती है वह 30000 यहां पर जब कोई जी इस वाले जी और सेटलाइट में रहेगा तो फिर इस पॉइंट पर बस जी हमें रखना होगा तो जी की वेलू रख देंगे तो प्रॉब्लम सॉल हो जायेगा तो इसका मतलब एँगी और जी वेलू जी और आर प्लस एज का हौल का एस्वायर होता एस हट पर इस हाइड और अगर मैं इसको सॉल करूंगा तो घ इजडा इधर आजए मजी और इधर आजए के पोलस कर सारी वेलू रखो एमजी की वेलू 10 न्यूटन पहले ही दे रखे थे ठीक है रेडियस 6400 किलो मेटर डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ 6400 किलो मेटर प्लस जियो इस्ट्रीश सेटलाइड अंडर इस्टूड दिया नहीं गया 36000 के लगभग होता है तो डबलू डैस की जो वेलू आ जाएगी वह 0.23 न्यूटन आ जाएगी जो की बहुत ही कम है ठीक न तो यह गिवाली इस इस देट सिच्विएशन इस इस वेट अब्जेक इस जोट्रीश सेटलाइड तो आई होप कि यह आपको क्लियर हो गया होगा